नमस्कार, मेरा नाम है प्रभाकर और आज हम आपके साथ एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक को लेकर चर्चा करेंगे। टॉपिक इंपॉर्टेंट है दोस्तों, हाल ही में कुछ महीनों से सूर्य पर रहस्यमयी गतिविधियां देखने को मिल रही हैं। हाल ही में 11 अप्रैल को सूरज पर मौजूद एक डेड स्पॉट यानी मृत धब्बे पर जोरदार विस्फोट हुआ है, जो पृथ्वी के लिए खतरा साबित हो सकता है। वैज्ञानिकों का कहना यह है कि इस स्पॉट से निकलने वाले रेडिएशन के कारण धरती पर गुरुवार को या शुक्रवार को geomagnetic storm, जो कि एक प्रकार का तूफान होता है, वो आएगा। इससे रात में ब्लैकआउट होने और इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस खराब होने की आशंका है। चलिए फ्रेंड्स, अब हम ये जानते हैं कि ये geomagnetic storm क्या होता है। तो geomagnetic storm एक प्रकार का सोलर स्टॉर्म है, यानी सौर तूफान है। यह सूरज से निकलने वाला एक रेडिएशन है जो पूरे सौर मंडल को प्रभावित करने की क्षमता रखता है। यह धरती की मैग्नेटिक फील्ड पर असर करने वाली आपदा है। इससे पृथ्वी के आसपास और वातावरण की जो ऊर्जा है उस पर भी असर पड़ता है। दोस्तों, सोलर स्टॉर्म को लेकर National Oceanic and Atmospheric Administration ने एक चेतावनी भी जारी की है। दोस्तों, इस चेतावनी की मुताबिक 14 अप्रैल को मॉडरेट तो 15 अप्रैल को माइनर स्टॉर्म धरती को प्रभावित करेगा। अमेरिकी स्पेस एजेंसी नासा ने स्टॉर्म की कैटेगरी को लेकर चेतावनी दी है। नासा ने ये कहा है कि जो आने वाला सोलर स्टॉर्म है ये G2 कैटेगरी का है। इस लेवल का तूफान 5G जितना भयानक नहीं होता है, फिर भी काफ़ी हद तक डैमेज कर सकता है। तो दोस्तों, ये है चेतावनी नासा की और NOAA की। दोस्तों, सोलर स्टॉर्म से किन चीज़ों पर असर होगा, चलिए हम इनको भी डिस्कस कर लेते हैं कि किन किन चीज़ों को असर होने वाला है। तो जो गुरुवार या शुक्रवार को आने वाला सोलर स्टॉर्म है, इसका असर मोबाइल नेटवर्क और बिजली के वोल्टेज से समझा जा सकता है। इसकी वजह से जीपीएस सिग्नल और मोबाइल नेटवर्क में गड़बड़ी आ सकती है। साथ ही पृथ्वी के लोअर ऑर्बिट में घूम रहे सैटेलाइट भी प्रभावित हो सकते हैं। इसका कनेक्शन टूट सकता है और पूरी दुनिया में रेडियो ब्लैकआउट होने की भी आशंका है। इस जोरदार तूफान से बिजली भी जा सकती है। वोल्टेज ऊपर नीचे होने की वजह से इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस खराब हो सकते हैं, इसलिए इन हालात में कोई भी डिवाइस चार्ज न करें। दोस्तों, क्या इस प्रकार की घटना पहले भी हो सक-, हो चुकी है? तो जी हाँ दोस्तों, इसी साल की शुरुआत में एलन मस्क की स्पेस कंपनी के 40 सैटेलाइट जियोमैग्नेटिक तूफान यानी सोलर तूफान के शिकार हुए थे। सूरज से आते हुए विस्फोट के रेडिएशन ने इन 40 सैटेलाइट को अंतरिक्ष में ही मार गिराया था, यानी पूरी तरह से जलकर खाक हो गए थे। तो दोस्तों, इस प्रकार की जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और इस लेक्चर को सभी को शेयर कर दें और studykar को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद, वंदे मातरम।